पूरे दिन खेतों में चरने के बाद अशू अपने घर की ओर लोट रहे हैं और हम घर से खेत की ओर ये तालाब नरेगा वालों ने बनवाया था हमने यहीं पर तेरना सीखा लेकिन अब इसमें पानी कम और भेंसों का गोबर ज्यादा है सामने ही एक मुर्गी फारम बना है लेकिन नो एंट्री तो हम मुर्गी फारम के मालिक से पूछ कर अंदर गए अंदर जाने पे पता चला कि ये तो हमारे जानकार है फारम से जुड़ा ये खेत पचास भीगा में फेला था और बारिस का पानी खटा करके इसमें सिंचाई की जाती है इस खेत में कपास, भिंडी, मूंफली और बाजरे की खेती की हुई थी देश की मिटी में चलने का तो मज़ा ही कुछ और है इतना सुंदर नजारा देख कर में पक्षी के जैसे उड़ने लगा भूत गर्मी है, अब तो शिर्फ बारिस का इंतजार है शाम को खेतों में घूमने का तो मज़ा ही कुछ और है दूसरे खेतों में भी लोग खेती कर रहे हैं और हम घर आ गए